Hello students, today we are going to learn mathematics subject and our nine lesson is word problem, addition and subtraction. यहाँ पे page number 50 में हमने क्वेश्चन नंबर थ्री तक कंप्लीट किए थे ओके आज हम इसके आगे के क्वेश्चंस करेंगे। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर में क्या दिया है? यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सिर्फ़ आपको इंफॉर्मेशन दी है the flight tickets from Mumbai to Tokyo okay rupees thirty five thousand eight hundred and forty ticket है फ़्लाइट का फ़्लाइट यानी विमान एरोप्लेन ओके उसका टिकट है। सो मुंबई टू टोक्यो तक कितना है? उसके प्राइस है thirty five thousand eight hundred and forty the flight ticket from Tokyo to Los Angeles okay और टोक्यो टू लॉस एंजलिस तक, ये भी एक शहर है ओके सो यहाँ तक कितना है? Thirty eight thousand seven hundred and sixty okay so यहाँ पे सिर्फ़ आपको ये इंफॉर्मेशन दी है। ये इंफॉर्मेशन लेके आपको एक एडिशन प्रॉब्लम रेडी करना है और एक सब्सट्रैक्शन प्रॉब्लम रेडी करना है और फिर उसे सॉल्व करना है ओके ओके तो क्वेश्चन फोर है, उसकी जो इंफॉर्मेशन है वो लेकर मैंने addition problem and subtraction problem ready किया है। देखिए एडिशन प्रॉब्लम क्या है, ये आपको लिखना है। क्वेश्चन पहले आप फ़र्स्ट यहाँ पे लिखेंगे, फिर आप यहाँ पे ऊपर लिखेंगे एडिशन प्रॉब्लम और फिर वो प्रॉब्लम लिखेंगे। क्या प्रॉब्लम है? Meena travel from Mumbai to Tokyo and then from Tokyo to Los Angeles how much she spend all together on the flight tickets. Question क्या है? मीना ट्रैवल कर रही है। कहाँ से? Mumbai to Tokyo okay so the and then from Tokyo to Los Angeles okay Meena जो ट्रैवल करी है, पहले उसने मुंबई से टोक्यो तक ट्रैवल किया ओके उसका जो टिकट की कीमत है वो कितनी है? वो है यहाँ पे क्वेश्चन में दी है thirty five thousand eight hundred and forty and देखे तो फिर उसने टोक्यो टू लॉस एंजलिस तक भी ट्रैवल किया और उसका टोटल स्पेंड फिर टोक्यो टू लॉस एंजलिस कितना टिकट के प्राइस थी? Twenty eight thousand seven twenty eight thousand seven hundred and sixty okay दोनों मिला के ऑल टुगेदर उसकी फ़्लाइट की टिकट जो है उसकी कीमत कितनी हुई ओके सो यहाँ पे मुंबई मुंबई से ओके मुंबई टू टोक्यो हम लिखते हैं मुंबई टू Tokyo. Okay, कितना था? Thirty five thousand eight hundred and forty. और फिर Tokyo to Los Angeles, okay, Tokyo to Los Angeles, okay, यहाँ पे दोनों का प्लस करना है, सो प्लस की साइन आएगी और कितना है? Thirty eight thousand seven hundred and sixty. Okay, अभी आपको इन दोनों का क्या करना है? एडिशन करना है। सो हम यहाँ पे एडिशन करेंगे, zero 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 six plus four कितने होते हैं? टेन। सो यहाँ पे जीरो, ये वन कैरी होगा, ओके, एट और वन, ये seven plus eight plus one कितने हुए? Sixteen. Okay, six one carry, eight ये प्लस फाइव थर्टीन और ये one fourteen, one carry, six and seven. So answer कितना आया? Seventy four thousand six hundred. Okay, ये टोटल उसके टिकट की वैल्यू है। सो यहाँ पे हम लास्ट में देखिए, यहाँ पे हमारे क्वेश्चन में हाउ मच पूछा है, सो उसके जगह पे हम ये डालेंगे रुपीज, देयरफॉर रुपीज कितनी है? Seventy four thousand six hundred she spend. She के जगह पे मीना भी लिख सकते हो, ओके, यहाँ पे मीना लिख सकते हैं, शी यानी कौन? Meena. Okay, so she spend, she spend all together on flight ticket. Okay, इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन कंप्लीट करना है। ये जो है ये एडिशन का प्रॉब्लम है। नेक्स्ट हम सब्सट्रैक्शन का प्रॉब्लम देखेंगे। देखिए सब्सट्रैक्शन का प्रॉब्लम हमने लिखा है Rahul travel from Mumbai to Tokyo. अब ये राहुल क्या कर रहा है? ट्रैवल कर रहा है। कहाँ से कर रहा है? Mumbai to Tokyo by Indian airline. Indian airline एक कंपनी का नाम है, ओके, जो एरोप्लेन कंपनी होती है उसका नाम है। And later travel from Tokyo to Los Angeles. फिर कुछ देर बाद, ओके, उसको टोक्यो टू लॉस भी, अ, लॉस एंजलिस भी ट्रैवल करने जेट एयरलाइन से। कहाँ से? ये जेट एयरलाइन से, ये भी एक कंपनी का नाम है। What is the difference between the flight tickets of both airline? तो ये Jet airline and Indian airline, देखो इसमें क्या डिफरेंस है। देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है? Indian airline, so Indian airline first है, सो फर्स्ट हमारा जो टिकट्स है उसकी प्राइस क्या है, यहाँ पे क्वेश्चन में दी है, कितनी है? Thirty five thousand eight hundred and forty. So ये हुई इंडियन एयरलाइन की। एंड नेक्स्ट सेकेंड है thirty eight thousand seven hundred and sixty, तो सेकेंड यहाँ पे जेट एयरलाइन है, तो ये हुई जेट एयरलाइन टिकट की प्राइस। ओके, सो यहाँ पे हम लिखते हैं जेट एयरलाइन। ओके, कितनी है जेट एयरलाइन की, कितनी है? थर्टी एट थाउजेंड। हमेशा बड़ा नंबर जब माइनस करते हैं तो बड़ा नंबर ऊपर लिखना है। Okay, seven hundred and sixty. And Indian airline, okay, इसकी कितनी है टिकट की price? Thirty five thousand eight hundred and forty. Okay, इसमें से हमें क्या करना है? माइनस करना है। तो ज़ीरो में से ज़ीरो गया ज़ीरो। ओके, सिक्स में से फोर माइनस करोगे तो टू बचेंगे। अभी यहाँ पे सेवन में से एट माइनस नहीं हो सकते, तो इस एट में से यहाँ पे एक वन बोरो लेना पड़ेगा। ओके, सो यहाँ पे बन जाएंगे सेवनटीन और यहाँ पे कितने बनेंगे? सेवन। ओके, वन यहाँ पे चला गया। अभी सेवनटीन में से एट माइनस करने, सो कितने बचेंगे? नाइन। ओके, फिर सेवन में से फाइव माइनस करने हैं तो टू बचेंगे और थ्री में से थ्री ज़ीरो। ओके, यहाँ पे आंसर कितना आया? Two thousand nine hundred and twenty. Okay, so दोनों का यहाँ पे दिया ना what is the difference between, तो what is के जगह पे, व्हाट के जगह पे आपको ये रुपीस डालना है। Rupees two thousand nine hundred and twenty is the difference, okay, difference between the flight tickets of both airline. Okay, यहाँ पे हमारा ये फोर्थ क्वेश्चन कंप्लीट होता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिए क्या दिया है। इंफॉर्मेशन दिए cost of new motorcycle, new motor, uh, motorcycle की कॉस्ट है rupees forty six thousand five hundred and fifty and cost of old motorcycle, old यानी पुरानी वाली, सो उसकी कितनी है eight thousand five hundred. Okay, so ये इंफॉर्मेशन लेके हमें addition and subtraction problem ready करना है। सो यहाँ पे देखिए एडिशन प्रॉब्लम रेडी किया है।
The owner of a shop sold new motor motorcycle cost rupees forty six thousand five hundred and thirty. Okay, एक ओनर है शॉप का, एक दुकान का, ओके, उसने न्यू मोटरसाइकिल कितने में लगाई? Forty six thousand five hundred and thirty. And also a old motorcycle cost rupees eight hundred, eight thousand and five hundred. How much total money he learn? Okay, so यहाँ पे उसने जो ओल्ड मोटरसाइकिल है उसकी कितनी लगाई? ओके, उसकी है eight thousand five hundred. Okay, एक ओनर है, उसने शॉप से न्यू मोटरसाइकिल खरीदी है, उसके बराबर उसने ओल्ड भी खरीदी, खरीदी की है। सो, दोनों की टोटल मनी कितनी होगी? तो यहाँ पे न्यू मोटरसाइकिल लिखते हैं, न्यू मोटरसाइकिल, यहाँ पे एडिशन करेंगे। सो, यहाँ पे forty six thousand five hundred and thirty और old motorcycle eight thousand five hundred. Okay, number पीछे से लिखने हैं। ओके, फिर यहाँ पे हम प्लस करेंगे, ज़ीरो और ज़ीरो ज़ीरो होगा, three plus zero three, five plus five ten, one carry. Okay, six plus one plus eight कितने हुए? फिफ-, फिफ्टीन। ओके, सो यहाँ पे five, one carry, four plus one five. Okay, so यहाँ पे टोटल वैल्यू कितनी हुई? Fifty five thousand thirty rupees. Okay, so यहाँ पे हाउ मच के जगह पे हम क्या करेंगे, ये प्राइस डालेंगे। ओके, सो यहाँ पे लिखेंगे रुपीस या फिर, अ, टोटल मनी बिलन और यहाँ पे फिर रुपीस डालेंगे। ओके, सो यहाँ पे लिखते हैं therefore total money he earn rupees fifty five thousand thirty. Okay, so इस तरीके से आपका एडिशन प्रॉब्लम रेडी हुआ। फिर सब्सट्रैक्शन प्रॉब्लम लिखना है। देखिए, Sumit bought a new motorcycle cost एक कितनी है? Forty six thousand five hundred and thirty. Sumit ने एक न्यू मोटरसाइकिल ली, उसकी कीमत इतनी है। And give his old motorcycle in exchange for rupees eight thousand five hundred. फिर उसने क्या किया, उसको न्यू मोटरसाइकिल लेनी है, लेकिन उसके बदले में उसने अपनी पुराने वाली जो मोटरसाइकिल है वो एक्सचेंज कर ली। तो पुराने वाली मोटरसाइकिल की उसको कीमत कितनी मिली?
Eight thousand five hundred. Okay, ये दे दी पुरानी वाली और न्यू लेनी है। So eight thousand five hundred उसकी कीमत मिली। Okay, what is the total amount he paid after the exchange. जब उसको ये पुरानी वाली मोटरसाइकिल वो देगा, ओके, शॉप वाले को, तो उसको एक्सचेंज में ये देगा, तो फिर उसकी ये जो वैल्यू है इसमें से ये वैल्यू माइनस होगी, तो फिर उसको टोटल वैल्यू कितने पैसे देने पड़ेंगे ये हमें निकालना है। सो यहाँ पे लिखेंगे न्यू मोटरसाइकिल कितनी है, forty six thousand five hundred and thirty. Okay, और ओल्ड मोटरसाइकिल की वैल्यू कितनी है, eight thousand five hundred. Okay, यहाँ पे हमें माइनस करना है। सो ज़ीरो से ज़ीरो, थ्री से ज़ीरो माइनस करो तो ज़ीरो बचेगा, सॉरी थ्री बचेंगे यहाँ पे। फाइव में से फाइव ज़ीरो। ओके, अभी सिक्स में से एट माइनस नहीं हो सकते, तो यहाँ पे हम कैरी लेंगे, यहाँ पे सिक्सटीन होंगे और यहाँ पे थ्री बचेंगे। ओके, फिर सिक्सटीन में से एट अगर माइनस करेंगे तो यहाँ पे बचेंगे एट और थ्री में से यहाँ पे कुछ भी नहीं है तो थ्री। ओके, सो यहाँ पे आंसर कितना आया, thirty eight thousand thirty rupees. Okay, so यहाँ पे हम लिखेंगे द, यहाँ पे द से स्टार्ट करेंगे। Okay, the amount he paid after the exchange is rupees thirty eight thousand thirty. Okay, इस तरीके से हमारा ये क्वेश्चन नंबर फिफ्थ कंप्लीट होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। इंफॉर्मेशन क्या है, seventeen thousand five hundred maths books and thirteen thousand two hundred and fifty science books. इतनी इंफॉर्मेशन है, ये लेकर हमें addition and subtraction problem ready करने हैं। सो यहाँ पे एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन प्रॉब्लम लिखा है। Okay, the library has maths books, एक लाइब्रेरी में मैथ्स बुक है, okay, seventeen thousand five hundred and thirteen thousand two hundred fifty science books है। What is the total number of books in the library. फिर टोटल नंबर ऑफ लाइब्रेरी में कितने बुक्स है, मैथ्स के इतने हैं, साइंस के इतने, तो दोनों मिलाकर कितने। ओके, सो यहाँ पे आपको मैथ्स के बुक्स कितने हैं, seventeen thousand five hundred. Okay, and science के कितने हैं, thirteen thousand two hundred and fifty. यहाँ पे इनका क्या करना है, एडिशन करना है। ओके, देखो ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ पे प्लस करेंगे तो five, five plus two seven, seven plus three, okay ten, फिर यहाँ पे वन कैरी, ओके, और ये थ्री। सो आंसर कितना आया? Thirty thousand seven hundred and fifty. So यहाँ पे what is the total number of है, यहाँ पे हम लिखते हैं the total number of books in library. देखिए द से स्टार्ट करेंगे answer, the total number of books in the library is thirty thousand seven hundred and fifty. Okay, इस तरीके से हमारा एडिशन प्रॉब्लम रेडी होता है। फिर सब्सट्रैक्शन प्रॉब्लम देखते हैं। The library has seventeen thousand five hundred and maths books and thirteen thousand two hundred and fifty science book. How much more maths books are there in the library? अगर क्वेश्चन वैसे ही है, अगर लाइब्रेरी में मैथ्स के बुक सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड है और साइंस की बुक थर्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी है, तो क्या मैथ्स के बुक कितने ज़्यादा है, साइंस के बुक से मैथ्स के बुक कितने ज़्यादा है, ये हमें निकालने। सो मैथ्स के बुक से हम साइंस के बुक्स कैंसिल, अ, माइनस करेंगे तो हमें ये कितने ज़्यादा हैं वो मिल जाएंगे। ओके, सो यहाँ पे मैथ्स के बुक कितने हैं, सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और साइंस के है thirteen thousand two hundred and fifty. Okay, इसका सब्सट्रैक्शन करना है। चलिए ज़ीरो में से ज़ीरो, ज़ीरो बचा, ज़ीरो में से फाइव माइनस नहीं कर सकते तो यहाँ पे वन कैरी होगा। ओके, वन बोरो लेंगे और यहाँ पे टेन और यहाँ पे फोर बचेगा। टेन में से फाइव माइनस करोगे तो फाइव, फोर में से टू माइनस करोगे तो टू, सेवन में से हमें थ्री माइनस करने हैं सो फोर बचेंगे और वन में से वन ज़ीरो। सो आंसर कितना मिला, four thousand two hundred and fifty. So यहाँ पे आपको लिखना है देयरफॉर, यहाँ पे how much more. Okay, so यहाँ पे हम लिखेंगे how much की जगह पे four thousand two hundred and fifty, okay, more maths books are there in the library. Okay, इस तरीके से आपका addition and subtraction problem ready होता है। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। इंफॉर्मेशन दी है the bus from Kolhapur to Mumbai passes through Pune. The distance from Pune to Mumbai is 122 kilometers. The distance from Pune to Kolhapur is 235 kilometers. Okay, यहाँ पे कोल्हापुर टू मुंबई पासेस देने हैं। ओके, डिस्टेंस कितना है पुणे टू मुंबई से लेकर 192 किलोमीटर्स है और पुणे टू कोल्हापुर डिस्टेंस कितना है 235 किलोमीटर्स है। ओके, सो इसके हमने वर्ड प्रॉब्लम बनाया है। फर्स्ट हम एडिशन प्रॉब्लम देखते हैं। A bus from Kolhapur to Mumbai passes Pune. Okay, the distance from Kolhapur to Pune was 235 kilometres and the Pune to Mumbai was 122 kilometres. Okay, जैसे इंफॉर्मेशन दी है वैसे ही हमने लिखा है यहाँ पे। सिर्फ यहाँ पे आपको ऐड क्या करना है, how much total distance from Kolhapur to Mumbai. Okay, so यहाँ पे दोनों का टोटल डिस्टेंस आपको निकालना है। तो देखिए Kolhapur to Pune, okay, Kolhapur to Pune कितना डिस्टेंस है, three hundred two hundred thirty five kilometre. Okay, and Pune to Mumbai कितना है, 192 किलोमीटर। ओके, इनका हमें टोटल निकालना है तो प्लस करना होगा, five plus two seven. Okay, यहाँ पे नाइन प्लस थर्टीन कितने होंगे, twelve, so two one carry और ये फोर। ओके, टोटल कितना हुआ, four, four hundred and twenty seven kilometre. तो यहाँ पे हम आंसर में लिखेंगे, जहाँ पे हाउ मच है ना, सो वहाँ पे आपको ये डालना है four, four hundred and twenty seven kilometres total distance, distance was from Kolhapur to Mumbai. Okay, यहाँ पे देखिए कोल्हापुर से पुणे और पुणे से मुंबई, इसका मतलब कोल्हापुर टू मुंबई यानी कोल्हापुर से मुंबई पहुँचने तक इतना डिस्टेंस कवर किया। ओके, सो यहाँ पे फिर हम सब्सट्रैक्शन प्रॉब्लम देखते हैं। सब्सट्रैक्शन प्रॉब्लम क्या दिया है यहाँ पे? A bus from Kolhapur to Mumbai passes Pune. The distance from Kolhapur to Pune was two thirty five kilometres and from Pune to Mumbai was one twenty, one ninety two kilometre. Same to same लिखा है। ओके, सिर्फ यहाँ पे चेंजेस हैं। Which distance was more and by how much, कौन सा डिस्टेंस ज़्यादा है और कितना है। ओके, ये हमें निकालना है। देखिए यहाँ तक क्वेश्चन सेम ही लिखा है, सिर्फ यहाँ से यहाँ से हमने यहाँ पे हाउ मच टोटल पूछा है और यहाँ पे which which distance was more, कौन सा ज़्यादा है। सो कोल्हापुर टू पुणे यहाँ पे कितना है 235 एंड मुंबई, पुणे टू मुंबई कितना है 192। ओके, सो इसमें से माइनस करना है। देखिए 5 में से अगर 2 माइनस करोगे तो 3 बचेंगे, 3 में से 9 माइनस नहीं हो सकते। सो यहाँ पे हम कैरी, बोरो लेंगे 1, सो यहाँ पे होंगे 13। ओके, और यहाँ पे बचेगा 1। अभी 13 में से 9 माइनस करना है। ओके, 13 में से 9 माइनस करोगे तो 4 बचेंगे और यहाँ पे 1 में से 1 0। ओके, सो आंसर कितना मिला 43। सो यहाँ पे which distance was more. Okay, so फिर कौन सा distance, okay, and by how much, तो यहाँ पे लिखना है कौन सा डिस्टेंस ज़्यादा है, तो Kolhapur to Pune. Okay, so यहाँ पे लिखना है विच डिस्टेंस के जगह पे कोल्हापुर, किस, क्योंकि ज़्यादा किसका है कोल्हापुर टू पुणे ना, सो यहाँ पे लिखना है Kolhapur to Pune distance was more, there are 43 kilometres more. Okay, कितना ज़्यादा है 43 किलोमीटर्स ज़्यादा है। ओके, इस तरीके से हमारा ये सब्सट्रैक्शन प्रॉब्लम भी रेडी होता है। Okay, सो नेक्स्ट 8 क्वेश्चन देखेंगे हम। 8 क्वेश्चन यहाँ पे इंफॉर्मेशन है, the library the capacity of one water tank is 38,500 litre, the capacity of another water tank is 22,750 litre. Okay, दो वाटर टैंक है। ओके, सो एक वन, अ, पहला वाला वाटर टैंक है उसकी कैपेसिटी कितनी है 38,500 लीटर की, और सेकेंड वाले की कितनी है Twenty two thousand seven hundred fifty litres की कैपेसिटी है। सो, ये इंफॉर्मेशन लेके आपको addition and subtraction problem ready करना है। सो, यहाँ पे एडिशन प्रॉब्लम बनाया है। The capacity of one water tank is 38,500 liters and the capacity of another water tank is 22,750 liters. What is the total capacity of both tanks? दोनों की कैपेसिटी पूछी है तो यहाँ पे दोनों का प्लस करना है। सो, यहाँ पे 38,500 प्लस कितनी 22,750 ओके अनदर वाटर टैंक की कितनी है 22,750 इनका हमें प्लस करना है। सो जीरो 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 यहाँ पे फाइव सेवन प्लस फाइव तो यहाँ पे ट्वेल्व वन कैरी ओके ये नाइन टेन इलेवन और यहाँ पे सिक्स ओके सो टोटल कितना हुआ sixty one thousand two hundred and fifty. So what is लिखा है यहाँ पे आपको लिखना है sixty one thousand two hundred and fifty the total capacity of both the tank. Okay, और यहाँ पे सब्सट्रैक्शन प्रॉब्लम है, ये एडिशन हुआ, अभी सब्सट्रैक्शन प्रॉब्लम देखिए। The capacity of black water tank, okay उनको कलर का नेम दिया है, ओके एक वाटर टैंक है, एक uh, उसका कलर है black, okay is thirty eight thousand five hundred litre and the capacity of blue water tank, एक ब्लू कलर का वाटर टैंक है उसकी कैपेसिटी कितनी है twenty two thousand seven hundred fifty litre. Which water tank has more capacity and by how much litre, okay कौन से वाटर टैंक की जो कैपेसिटी है वो ज़्यादा है, तो ब्लैक वाटर टैंक में कितने हैं thirty eight thousand five hundred, okay यहाँ पे हमें माइनस करना है। ब्लू का कितना है, ब्लू वाटर टैंक की कैपेसिटी twenty two thousand seven hundred fifty, okay आपको यहाँ पे माइनस करना है। जीरो में से जीरो माइनस किया जीरो, यहाँ पे जीरो में से फाइव माइनस नहीं कर सकते, यहाँ पे वन बोरो लेना पड़ेगा और यहाँ पे बचेंगे फोर। टेन में से फाइव माइनस करोगे तो फाइव बचेंगे, फिर यहाँ पे फोर से सेवन माइनस नहीं हो सकते तो वन लेंगे और यहाँ पे सेवन, फोर्टीन में से सेवन माइनस करोगे तो सेवन, ओके सेवन में से टू माइनस करोगे तो फाइव बचेंगे और थ्री में से टू माइनस करोगे तो वन, ओके सो यहाँ पे आंसर कितना मिला fifteen thousand seven hundred and fifty. So यहाँ पे आपको लिखना है विच वाटर टैंक, कौन सी ज़्यादा है, ब्लैक वाटर टैंक ज़्यादा है ना, सो यहाँ पे लिखना है आपको therefore black water tank has More capacity and okay and नहीं लिखना है देर देयरफॉर कितनी है वो? One fifteen thousand seven hundred and fifty litres okay so यहाँ पे आपका ये एडिशन प्रॉब्लम ये सब्सट्रैक्शन प्रॉब्लम फिनिश होता है ओके और इसी के साथ हमारा ये जो 15 page नंबर की एक्सरसाइज है, ये भी कंप्लीट होती है और इसी के साथ हमारा ये जो लेसन है नाइन लेसन ये भी कंप्लीट होता है ओके I hope आपको समझ में आया होगा ओके थैंक you.